आज मैं फैयास खां जी के जीवन परीचे के बारे में प्रेकाश डालने वाली हूँ इनके मुखे वुंदों के बारे में आपको मैं बताऊंगी इनका जन्म 1886 में हुआ था इनका जन्म इस्थान था सिकंद्रा आगरा इनके पिता का नाम था सफदर हुसेन इनके गुरू थे इनके नाना इन्होंने अपने नाना से 5 वर्ष से 25 वर्ष तक शिक्षा प्राप्त की इनकी उपलब्दियां थी और इनके उजो पुरसकार थे वो इस प्रेकार है इन्होंने स्वन प्रदक लिया 1906 इस्वी में इनको आफ्ताबे मौसिकी के पुरसकार से नवाज़ा गया 1911 इस्वी में बडोदा के महाराज सिया जी राव ने इनको अपने दर्बार में दर्बारी गायक निक्त किया था बंगार संगीत परिशद तथा इलाबाद विश्विध्याले से इनको सम्मान मिला 1935 में और लाहोर रेडियो इस्टेशन में इन्होंने बहुत सारी प्रस्तुतियां भी दी इनकी जो विशेशत हैं थी वो इस प्रेकार हैं ये काफी नीची स्वर से गाया करते थे इनकी आवाज जोड़दार और भरावरदार आवाज थी सभी तरह की गायन में ये नुपूर थे खयाल, दुरूपद, धमार ये अच्छी तरीके से गाते थे खयाल में भी नोम तोम का अलाप करते थे बीच बीच में तू ही आनंध हरी कभी-कभी गाया करते थे इनका रचनात्मक नाम है प्रेम प्रिया इनके शिष्ये हैं दलीब चंदर बेदी, अता हुसेन, लताफत हुसेन, शराफत हुसेन इनकी मृती हुई 5 नवंबर 1950 में उस टेम पे इनकी उमृती चौटसर से 65 की उम्र में थे इनके प्रिये राग हैं जैजवन्ती, तोडी, ललित, दर्बारी और रामकली इनका घराना है आगरा घराना, यह सब छोट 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 पॉइंट है, हमारे multiple choice question में भी आते हैं और आपको जीवनी लिखने में भी help करेंगे